अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम दोबारा Adventure Stories को लेके जा रहे हैं Classroom के अंदर और देखेंगे कि अगर एक टीचर अपने स्टूडेंट को कन्विंस करे कि राइट डाउन आ एडवेंचर स्टोरी, तो उसे क्या-क्या करना चाहिए और किस किस्म का स्केफोल्डिंग, किस किस्म का स्ट्रक्चर स्टूडेंट को देना चाहिए ताकि स्टूडेंट एक अच्छी कहानी लिख लें। सो, इससे पहले कि आप कहानी लिखें तो आपको सबसे पहले कुछ चीज़ों को क्लियर करवाना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले कि कहानी का हीरो कौन होगा। सो, कहानी का जो हीरो होता है उसके पास हमेशा कोई ना कोई क्लियर गोल होता है। तो थिंक अबाउट कि हीरो कौन होगा, उसकी एज क्या होगी, उसकी जेंडर क्या होगी, वो किस मुल्क से ताल्लुक़ रखता होगा, किस जगह से ताल्लुक़ रखता होगा और उसने क्या गोल अचीव करना है। हीरो का काम होता है कि वो वक्त के साथ ग्रोन अप करे और जिन एक्सपीरियंसेस से वो गुजर रहा है उसके बाद उसके अंदर क्या चेंजेस आती हैं और कैसे वो दुनिया को देखता है। It should be a part of a goal of a hero. उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ जो टीचर ने बतानी है स्टूडेंट को कि वो पहले डिसाइड कर लें कि कहानी का विलन कौन होगा। एडवेंचर कहानियों में हमेशा एक एंटागोनिस्ट कैरेक्टर होता है जो कि हीरो के ख़िलाफ़ होता है, यानी प्रोटैगोनिस्ट के बिल्कुल ख़िलाफ़ चलता है। फिज़िकल रिस्क मौजूद होता है। जो भी फिज़िकल रिस्क आप अपनी कहानी में डालना चाहते हैं, चाहे वो डेंजर है, चाहे वो किसी एडवेंचर या मुश्किल जगह से गुजरना है, वो ऐसा होना चाहिए कि जो थोड़ा सा कन्विंसिंग हो और थोड़ा सा क्लोज टू द लाइफ लगे। आ, कहानी का इम्पॉर्टेंट चीज़ है, कहानी के अंदर एक कोई ना कोई टेंशन मौजूद होती है। सो एडवेंचर कहानी जो है वो बुनियादी तौर पे हाई स्टेक और राइजिंग टेंशन की कहानी होती है, जिसके अंदर एक सिचुएशन क्लाइमैक्स पे आती है और उसमें हाई स्टेक्स लग रहे होते हैं हीरो के और एक ज़बरदस्त किस्म की टेंशन क्रिएट होती है। और जब वो हीरो उस टफ काम को, चैलेंज को पूरा कर लेता है, ओवरकम कर लेता है, वो अपने मकसद में कामयाब हो जाता है, तो जो रीडर होता है बुनियादी तौर पे वो कनेक्टेड होता है हीरो के साथ, इतना इमोशनली कनेक्टेड होता है कि वो भी बिल्कुल इमोशनली हीरो के साथ साथ चल रहा होता है। अगर हीरो रो रहा है तो उसको भी रोना आता है, अगर हीरो एक्साइटेड है तो उसको भी एक्साइटमेंट होती है, अगर हीरो खौफ से गुजर रहा है तो वो भी उसी खौफ से गुजर रहा होता है। आ, और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कहानी को शुरू में हमें स्टूडेंट को बतानी चाहिए वो ये है कि आप बड़े इंटरेस्टिंग किस्म की चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे कि टाइम। सो टाइम से भी आपकी टेंशन और रिस्क और डेंजर चीज़ें जो हैं वो हमारे सामने आती हैं और आपकी एडवेंचर स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग होती जाती है। मिसाल के तौर पर उस हीरो ने ये काम छः दिन के अंदर करना है, तो आज पाँचवा दिन है, आज चौथा दिन है, आज तीसरा दिन है, अब क्या होने जा रहा है, क्या हीरो के पास इतना थोड़ा सा टाइम रह गया है, वो अपना टास्क पूरा कर सकेगा या नहीं कर सकेगा। सो, ये इंगेजमेंट को बढ़ा देता है रीडर के।
जब हम एडवेंचर कहानियाँ लिखवा रहे होते हैं तो हम बच्चों को बता सकते हैं कि प्लॉट में किस किस्म के ट्विस्ट आ सकते हैं जिसकी वजह से आपकी कहानी मज़ेदार बन सकती है। सरप्राइज़, जो आपको भी सरप्राइज़ कर दे और आपके रीडर को भी कोई ऐसा सरप्राइजिंग एलिमेंट आ जाए। आ, लेकिन टू मैनी सरप्राइजेस जो हैं, पहली चीज़ तो ये कि वो अनबिलीवेबल होते हैं और वो एक्चुअली बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ डालने से जो रीडर है उसको पता चल जाता है कि it's not a real life story और वो डिस्कनेक्ट भी हो सकता है। फिर उसके बाद है हमें कोई ना कोई इंटरेस्टिंग सिनेरियो हम पिकअप कर सकते हैं, जैसे कि कोई शख्स कहीं गुम गया, आप स्कूल जा रहे हैं पर रास्ते में कहीं खो गए, या स्ट्रैंडेड सिचुएशन के अंदर आ गए, किसी ऐसी जगह चले गए जहाँ गाड़ी ख़राब हो चुकी है और उस जगह आप जाके फंस चुके हैं और वहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। कोई चीज़ है, किसी चीज़ का आप पीछा कर रहे हैं और आपको वहाँ पहुँचने के लिए उस रास्ते से गुजरना ज़रूरी है। या आप कोई इंटरेस्टिंग किस्म के फ़ीचर्स भी सिनेरियो चूज़ कर सकते हैं, जैसे वेस्टलैंड है जो कि डेंजरस हो सकता है, रेडियो एक्टिव हो सकता है, कैरेक्टर जो है उसको वहाँ से गुजरना ज़रूरी है, वो कैसे गुजरेगा, तो ये तमाम चीज़ें हो सकती हैं। आप प्लॉटिंग हो सकती है इंटरेस्टिंग किस्म की, अच्छी बिगिनिंग हो सकती है कि आपका हीरो किस किस्म की एक्साइटिंग सिचुएशन पे जा रहा है। मिडल आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्लॉटिंग के लिए, जिसके अंदर आप ये देखते हैं कि हीरो जो है वो किस किस्म की मुश्किल टास्क से गुजर रहा है और उसकी मुश्किलात कैसे बढ़ती जा रही हैं, और एट द एंड हीरो जो है अपना गोल डेफिनेटली अचीव कर लेगा एडवेंचर स्टोरी में, and it would going to be a very very fun activity with children.